आइए हम सॉइल के बारे में पढ़ते हैं। Soil formation, type, distribution and conservation. Soil की जो फॉर्मेशन है यानी बनावट, उसका प्रकार, उसका डिस्ट्रीब्यूशन यानी कहाँ पर कैसी सॉइल है और उसका संरक्षण। तो जो सॉइल है is a valuable wealth, एक बहुत ही महत्वपूर्ण संपदा है जो हमारे इकोनॉमिक डेवलपमेंट और हमारे कंट्री के आर्थिक विकास के लिए बड़ा ही आवश्यक है। According to American pedol pedologist pedologist यानी मिट्टी की विशेषज्ञ साइंटिस्ट कहलाते हैं, डॉक्टर बेनेट के अनुसार soil is the uppermost layer of the unconsolidated particles found on the earth surface which is made up of parent rock and vegetation. Parent rock का मतलब जो मूल बड़ी चट्टानें अर्थ थी उसका, और साथ ही वेजिटेशन यानी पेड़ पौधे जो थे, वनस्पति थी, ठीक है ना, उसकी ऊपरी पर परत है और उसका अनकंसोलिडेटेड यानी असंगठित, कहीं भी इसका जो कहें कि कंपोजिशन सेम नहीं होगा, इस टाइप के ये उसके पार्ट हैं जिसमें पेड़ पौधों के टुकड़े, अवशेष और साथ ही उन चट्टानों के क्षरण से आए हुए मटेरियल्स हो सकते हैं जो कि सॉइल कहलाती है, ठीक है ना। हमारे वो अर्थ है, अर्थ का ऊपरी जो लेयर है वो सॉइल से ही ढका रहता है, ठीक है ना। और इसमें आसपास की जो एनवायरनमेंट है उसके आधार पर वो सॉइल कई प्रकार की होती है। तो हमारे ह्यूमन बीइंग्स के जो लाइफ है उसमें सॉइल का बड़ा ही महत्व है और किसानों के लिए बहुत ही हमारे जीवन में इस पे इसकी निर्भरता काफ़ी है और हम सब कुछ मिट्टी से ही प्राप्त करते हैं। और विलियम कॉक्स ने तो यहाँ तक कहा हुआ है कि the history of civilization is the history of soil and education of the individual begins from the soils. उसने बोला है कि मानव का जो सिविलाइजेशन है उसका ऐतिहासिक प्रकार से मिट्टी का ही इतिहास है और हमारी सारी शिक्षा का कार्य मिट्टी से ही प्रारंभ होता है। चलिए अब हम देखते हैं फॉर्मेशन ऑफ सॉइल। सॉइल का फॉर्मेशन किस प्रकार से होता है। Soil is a renewable resources. Renewable resources यानी हमें पुनः पुनः प्राप्त होती रहती है। But the process of its formation is very slow. लेकिन इसको इसके बनने का प्रोसेस है वो काफ़ी स्लो है। It takes hundreds of year in the formation of one centimetre thick layer of soil. एक सेंटीमीटर थिक सॉइल की लेयर बनने में सैकड़ों वर्ष लग जाते हैं। इसका क्या मतलब है?
इस इसका मीनिंग है means of is the formation of two and half centimetre thick layer more than thousand year, यानी ढाई सेंटीमीटर यानी इसको हम एक इंच बोलते हैं। इसके निर्माण के इसमें लगभग एक हज़ार वर्षों का समय लग जाता है। समतल भूमि में जो कहे मिट्टी का या सॉइल का फॉर्मेशन सबसे आसान होता है क्योंकि इसमें सबसे कम रिस्ट्रिक्शंस होते हैं। तो हम देखते हैं there are different factors which help in the formation of soil. Soil formation के लिए बहुत प्रकार के फैक्टर्स हैं, वो कौन कौन से हो सकते हैं? Parent rocks and topography, climates condition which helps in the weathering of rocks, plants, animals and their remains. यानी इसमें क्या हो सकती है, मूल रॉक्स है, यानी पेरेंट्स रॉक्स है, और हमारा जो लैंड है वो ऊंचा नीचा है, और हज़ारों वर्ष से जो एनवायरनमेंट है, जलवायु है, उसके और उसके प्रभाव और जो रॉक्स हैं उनका डिग्रेडेशन डिग्रेडेशन यानी उसका क्षरण होते रहना, पेड़ पौधे आदि के अवशेष, इन सब के कारण ही सॉइल बनती है। आइए हम सॉइल प्रोफाइल के बारे में देखते हैं। Soil profile is the sequence, color, texture and nature of the horizon layer. Horizons मतलब layers. Supreme superimposed on above the other and exposed in a pit section dug through the soil mantle. हम जब ऊपर से एक्चुअल में जो सॉइल होती है वो एक प्रकार से बहुत सारी वर्टिकल्स लेयर है, नहीं हम जब लंबा तो उसको खोदते हैं तो हॉरिजॉन्टल लेयर्स उसमें दिखाई देती हैं। वर्टिकल खोदने पर एक फिगर बना हुआ है, वो उनका एक लेयर है। इनमें क्या क्या लेयर्स हो सकती हैं आइए हम देखते हैं। थ्रू the mantle यानी ऊपरी पार्ट से जब हम देखते हैं, upper most layer is top soil, ऊपरी हिस्से को टॉप सॉइल बोलते हैं। Second layer is sub soil, second layer को हम सब सॉइल बोलेंगे। Third layer is weathered parent rock material में एक्चुअल में ये पेरेंट रॉक मटेरियल ही होता है थर्ड लेयर। और fourth layer consist of parent rock, और जो फोर्थ लेयर होती है वो एक्चुअल में उसके नीचे होने वाली पेरेंट रॉक ही होती है। ठीक है, इस टाइप से एक सॉइल प्रोफाइल है। एक्चुअल में जनरली जनरली जो ऊपरी पार्ट होता है वो ही इम्पोर्टेंट सॉइल लेयर है, क्योंकि उसमें ह्यूमस का बहुत ज़्यादा अमाउंट होता है जो हमारे खेती या अदर मटेरियल, खेती या अन्य कामों में बड़ा ही आवश्यक होता है। और सबसे ऊपर जो ह्यूमस होता है उनके नीचे की तरफ एलिमेंट्स की प्रधानता रहती है, इम्पोर्टेंस होती है। और उसके नीचे जो होती है सब लेयर, उसमें भी जो कहें रॉक्स के टुकड़े, सैंड आदि होती है। और थर्ड लेयर जो होती है उसके अंदर आ, कहें कि रॉक्स के ही कुछ पार्टिकल्स और टुकड़े होते हैं, यानी उसकी रॉक्स के अपर लेयर इसको हम बोल सकते हैं थर्ड जो, ठीक है ना, एक मूल रॉक के ऊपरी हिस्सा कहलाता है।
Soil type and distribution, soil के प्रकार और उसका वितरण, किस तरीके से हमारे देश में सॉइल की स्थिति है। Soil has been classified by many scientist, बहुत सारे साइंटिस्ट लोगों ने सॉइल को कई प्रकार से क्लासिफाइड किया है, जैसे कि उसकी टोपोग्राफिकल स्थिति यानी कि ऊंचे नीचे एरिया जो रहते हैं उनके आधार पर, यानी बनावट के आधार पर, वेजिटेशन और डाइवर्सिटी के आधार पर कई प्रकार से इसको डिवाइड किया गया है। आइए हम देखते हैं सबसे पहले इसको जो विशेष रूप से कुछ पार्ट्स में यानी टाइप है जो सॉइल के उनके बारे में। एलुवियल सॉइल फर्स्ट है जो, इसका हिंदी में एक नाम है जलोढ़ मिट्टी। जलोढ़ यदि आप नाम याद रखेंगे तो बहुत जल्दी याद हो जाएगा, जल के साथ लुढ़कती हुई आने वाली मिट्टी, ठीक है। इसको क्ले और लोमी सॉइल भी बोलते हैं। ये लाइट ब्राउन कलर की होती है और ये लगभग found up to four ninety metre depth, चार सौ नब्बे मीटर गहराई तक ये मिल सकती है। This soil is generally deficient of nitrogen और फास्फोरस की इसमें और ह्यूमस की कमी होती है, लेकिन ये पोटास और चूना से का पर्याप्त भंडार इसमें होता है या पर्याप्त तत्व इसमें होते हैं। ये मिट्टी हिमालय से निकलने वाली मुख्य तीन नदियां सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र और उनकी सहायक नदियों के साथ लाई गई मिट्टी से निर्मित होती है, ठीक है ना। इस मिट्टी के में बारीक छोटे छोटे टाइनी पार्टिकल्स होते हैं, ठीक है। Fine particles are known as alluvial alluvium. इनके छोटे छोटे पार्टिकल को एलुवियम बोलते हैं। This soil consist of fine sand, clay and loamy particles, यानी इसके अंदर रेत है, गाद है और चीका मिट्टी जो कहलाती है, इसको लोमी पार्टिकल्स होते हैं, वो सब इसके अंदर होते हैं। ये भारत में काफ़ी बड़े क्षेत्र में पाई जाती है। इसके अंतर्गत देश का चालीस परसेंट एरिया आता है। तो हिमालय से निकलने वाली जो नदियां हैं सतलज, गंगा और ब्रह्मपुत्र, उनके और सहायक नदियों के क्षेत्र में, जहाँ तक कि पंजाब, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, बिहार, पश्चिम बंगाल, असम, मेघालय तथा उत्तरी पूर्वी राजस्थान में भी ये मिलता है। इसके अतिरिक्त दक्षिण के क्षेत्र में भी, जैसे गोदावरी, कृष्णा और कावेरी नदियों के डेल्टाई क्षेत्र, यानी जहाँ वो समुद्र से मिलने वाली होती है, उस डेल्टाई क्षेत्र में, और पूर्वी और पश्चिमी समुद्री तटीय मैदानों तथा नर्मदा और ताप्ती नदियों की घाटियों में भी सामान्य रूप से मिल जाती है। तो ये काफ़ी बड़े विस्तृत क्षेत्र में फैली हुई मिट्टी है। आइए हम अब अगले टाइप देखते हैं, ब्लैक सॉइल और रे, रेगड़ सॉइल, ठीक है ना। एक काली मिट्टी है, एक्चुअल में एक चिपचिपी टाइप की मिट्टी होती है, इसको कपास मिट्टी भी बोला जाता है। इसका गहरा काला रंग होता है और इसमें बहुत ही घने बारीक पार्टिकल्स होते हैं। इससे अधिक देर तक इसमें ह्यूमिडिटी या कहें कि वाटर होल्डिंग कैपेसिटी काफ़ी ज़्यादा होती है। इसमें भी लाइम, पोटास, मैग्नीशियम, एल्युमिनियम और आयरन पर्याप्त होता है, किंतु इसमें फास्फोरस और नाइट्रोजन और साथ ही जीवांश होते हैं जो बायोलॉजिकल सब्स्टिट्यूट रहते हैं, माइक्रोब्स होते हैं, उनका काफ़ी कमी रहती है, ठीक है ना। तो केमिकल एलिमेंट्स की मात्रा के आधार पर ही एक अच्छी सी रिच मिट्टी है, लेकिन फिर भी इसमें माइक्रोब्स नहीं होते और इस सूख जाने पर इसमें दरारें पड़ जाती हैं। इन दरारों से इनके अंदर आपने देखा होगा कभी कभी मिट्टी में दरारें पड़ी होती हैं, वो यही मिट्टी है। और इस दरारों से इसमें हवा का मिक्सचर या हवा की मिक्सिंग काफ़ी अच्छे से हो सकती है, ठीक है ना। और इसको स्वतः जुटाई जुताई वाली मिट्टी भी कहा जाता है, यानी वो इसमें ऑटोमेटिकली ही एनवायरनमेंट की एयर एरेशन होता रहता है। ये भारत में मुख्य रूप से गुजरात से अमरकंटक तक और बेलगांव से गुना तक के क्षेत्र में मुख्य रूप से मिलती है और महाराष्ट्र, विदर्भ, खानदेश, मराठवाड़ा, मध्य प्रदेश और उड़ीसा के दक्षिणी भाग और कर्नाटक के उत्तरी जिलों आदि में भी ये पर्याप्त मात्रा में मिलती है। उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड के संभाग में भी यानी हमारे क्षेत्र में भी पर्याप्त मात्रा में मिलती है। अगला हम देखते हैं लाल मिट्टी, रेड सॉइल। ये सॉइल है एक विशेष प्रकार की जो मेटामॉर्फिक रॉक्स के क्रिस्टलाइन फॉर्म के या सूख जाने के कारण, ड्राई एटमॉस्फेयर और क्लाइमेट के कारण उसके टूटने से, सूखने के कारण उसमें दरारें पड़ती हैं और चटकने से, टूटने से ये मिट्टी का फॉर्मेशन होता है। Continuous heat on the hill slopes और Tapti river valley distinguated the rocks and the iron present in these rocks is mixed with this soil. इन चट्टानों में जनरली लोहा यानी आयरन के एलिमेंट्स ज़्यादा होते हैं, उनके टूटने के कारण ये इस मिट्टी में मिलते जाते हैं, इससे इसका कलर रेड कलर हो जाता है। कहीं कहीं पर भी ये ब्राउन और चॉकलेटी अथवा येलो कलर की या ब्लैक कलर के भी हो सकती है, ठीक है। इनके प्रकार अनेक प्रकार की जो चट्टानें होती हैं उनसे ये बनने के कारण ये नेचर में पोरस होती है और फर्टाइल काफ़ी होती है। और जब ये काफ़ी गहराई पर होती है, वेरी फाइन पार्टिकल और थिक होती है, यानी मोटी होती है, तो उस समय ये काफ़ी फर्टाइल होती है। इसके अंदर आयरन, एल्युमिनियम और लाइम पर्याप्त मात्रा में होता है, ठीक है। ये शुष्क और मतलब कहें ड्राई और ऊंचे मैदानों में पाई जाने वाली मिट्टी उपजाऊ नहीं होती है, यानी फर्टाइल नहीं होती है, क्योंकि ऊंचाई पर इनके जो फर्टिलिटी के या जो उनके न्यूट्रिएंट्स एलिमेंट्स होते हैं वो नीचे की तरफ बह जाते हैं। और इस मिट्टी में हल्के रंग की पथरीली और कम गहरी की गहराई पर बालू के यानी रेत के टाइप के कुछ मोटे पार्टिकल्स भी होते हैं। यह मिट्टी उत्तर प्रदेश के बुंदेलखंड एरिया से लेके साउथ में पेनिनसुलर एरिया तक के मिलती है। ये मध्य प्रदेश, छत्तीसगढ़, झारखंड, पश्चिम बंगाल, मेघालय, नागालैंड, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, तमिलनाडु तथा महाराष्ट्र में भी मिलती है। और इस मिट्टी में मुख्य रूप से बाजरा की फसल अच्छी पैदा होती है, लेकिन डार्क रेड कलर की जो मिट्टी होती है वो कपास और गेहूं और दालों आदि के लिए, अन्य मोटे अनाज के लिए भी काफ़ी अच्छी होती है। चलिए अब हम अगली मिट्टी के बारे में जानते हैं, लेटराइट मिट्टी, ठीक है, लेटराइट सॉइल।
This soil is formed in the regions which have dry and wet season by turn. ये एक प्रकार से ऐसे भागों में होती है जहाँ पर ड्राई और वेट सीजन बारी बारी से आते रहते हैं, ठीक है ना। ये लेटराइट रॉक्स के टूटने से बनती है और it is found on the flat highland, यानी ये ऐसे हाईलैंड या ऊंचे स्थान पठार एरिया होते हैं उन पर ये काफ़ी मिलती है। इसके अंदर भी क्या होती है, चूना यानी लाइम, फास्फोरस और पोटास भी काफ़ी मात्रा में होता है। और डीप लेटराइट मिट्टी में आयरन ऑक्साइड और पोटेशियम की जो अमाउंट होता है वो काफ़ी ज़्यादा होता है। ये लेटराइट मिट्टी भी थ्री टाइप की होती है, dark red laterite soil, white laterite soil और laterite soil of underground water. ये थ्री टाइप की है। ये तमिलनाडु के हिली रीजन्स में काफ़ी मिलती है और ये कर्नाटक के कुर्ग ज़िले ज़िले केरल के राज्य केरल राज्य के जो ब्रॉड एरियाज है, राती coastal region of Kerala, Ratnagiri district of Maharashtra में ये क्या होगी, ये साउथ कहें पश्चिम बंगाल में बेसाल्ट ग्रेनाइट आदि की पहाड़ियों के आसपास भी काफ़ी मात्रा में मिलती है। आइए हम डेजर्ट सॉइल के बारे में जानें। ये एक प्रकार की सॉइल सैंड सॉइल है और इसमें सैंड पार्टिकल्स काफ़ी होते हैं। ये साउथ वेस्टर्न जो मानसून है उसके द्वारा उड़ाकर लाई कच्छ और राजस्थान के एरिया में जमा हो जाती है, तो वहाँ पर ये मिट्टी पर्याप्त मात्रा में होती है। और इसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी काफ़ी कम होती है, लेकिन इसमें पानी की मात्रा यदि पर्याप्त दी जाए तो ये काफ़ी फर्टाइल भी होती है। इसमें मेन रूप से फसलें भी थोड़ी सी कम होती हैं, लेकिन यदि पा, पानी की उपलब्धता बनी रहे तो गेहूं, गन्ना, कपास और ज्वार, बाजरा आदि सब्जियां भी इसमें आसानी से पैदा की जा सकती हैं। ठीक है, अब हम अगला देखते हैं माउंटेन सॉइल। एक हिमालयन रेंज में पाई जाने वाली सॉइल है। जनरली ऊंचे पहाड़ों पर, इसका नाम ही है माउंटेन सॉइल। तो ये पहाड़ी क्षेत्रों में पर्याप्त मात्रा में मिलती है और ये पतली और मार्सी एरिया या यानी दलदली मिट्टी और पोरस होती है। और ये इसकी जो नदी नदियों की जो वैली होती है ना और पहाड़ियों की जो ये ढलान होती है उसकी में अधिक गहराई में पर्याप्त मात्रा में मिलती है। और हिमालयन रीजन के स्लोपी एरिया होने के कारण इनका जमाव अधिक नहीं होता है, ये नीचे की ओर बहते रहते हैं और ढालों की जो स्लोप्स की जो नीचे निचले रीजन होते हैं, slighty sand porous contain less humus, इसमें लेस ह्यूमस होते हैं। और जो स्लीप स्टोप्स और जो आगे फुट हिल्स होते हैं उनके पास ही काफ़ी जमा हो जाती है। और इसमें rich in humus in found in the middle Himalayan range, यानी हिमालयन रेंज के अंदर इसमें ह्यूमस पर्याप्त होता है, इसकी क्वालिटी काफ़ी अच्छी होती है। उस वहाँ पर दार्जिलिंग, असम आदि के एरिया भी इसमें आते हैं। और ये चाय की पैदावार वाले जो बागान होते हैं वो इसी क्षेत्र में होते हैं। और इनमें कांगड़ा वगैरह में रेनफॉल पर्याप्त होता है, इस कारण से यहाँ आप काफ़ी अच्छी फसल होती है। इसमें fine clay soil is found in the southern part of Himalayan. Himalayan के साउथर्न पार्ट में फाइन क्ले पार्टिकल्स भी इसमें होती है, असम और दार्जिलिंग के एरिया में भी, इसलिए चाय की पत्ती के लिए काफ़ी, चाय को प्रोड्यूस करने के लिए, कहवा और कॉफ़ी आदि के लिए भी काफ़ी अच्छे होते हैं। इस टाइप से हमने सिक्स टाइप के सॉइल्स देखे। अब हम सॉइल इरोजन के बारे में पढ़ेंगे। तो सॉइल इरोजन का मतलब होता है land is adversely affected by the erosion. Erosion यानी क्षरण हो जाना। Soil without vegetation is affected more by erosion process. ऊपरी फर्टाइल लेयर का उड़ना या फर्टाइल लेयर का बह जाना या निकल जाना, इसको ही हम सॉइल इरोजन बोलते हैं, ठीक है ना। Fertility of soil of India decreasing every year. हर साल हमारे देश की fertility due to rapid erosion, तेज़ी से इरोजन, रैपिड इरोजन यानी तेज़ी से ऊपरी हिस्से के इरोजन हो जाने के कारण ही फर्टिलिटी काफ़ी घट रही है। इसलिए हमें इसके लिए काफ़ी प्रयास करने चाहिए। Soil erosion not only affects the land but also the human being as it reduce the production. और ह्यूमन सॉइल इरोजन केवल प्रकृति को ही प्रभावित नहीं करेगा बल्कि इंसानों को भी प्रभावित करेगा। इससे हमारी फसल पर काफ़ी प्रभाव पड़ता है। आइए हम देखते हैं harmful effect of soil erosion, erosion के हार्मफुल इफेक्ट और इसके कंजर्वेशन के बारे में। Harmful effect of soil erosion, soil erosion के हार्मफुल इफेक्ट के बारे में नेशनल प्लानिंग कमेटी ने डिसाइड किया है, कुछ बताया है कि क्या प्रभाव इस पर हो सकते हैं। तो सॉइल इरोजन से सबसे बड़ा प्रभाव होता है long duration of dry season. Dry season vegetation के नुकसान हो जाने के कारण ड्राई सीजन बढ़ेगा और ड्राई सीजन और वेजिटेशन के नुकसान हो जाने से इरिगेशन पर भी काफ़ी प्रभाव होगा, क्योंकि सोर्सेस ऑफ वाटर भी एडवर्स इफेक्टेड हो जाएंगे। और सबसे बड़ा पार्ट ये रहेगा कि जो सॉइल है वो बहती हुई नदियों के तलहटी में सैंडनुमा एरिया के रूप में जमा हो जाएगी। इससे हमारे पोर्ट्स हैं और रिवर बॉटम है वो फिलिंग हो जाएंगे, तो पोर्ट्स पर भी काफ़ी एडवर्स इफेक्ट होगा। Deterioration of high quality land, अच्छी क्वालिटी की भूमि का भी नुकसान होगा और इस पर काफ़ी एग्रीकल्चर पर इफेक्ट पड़ेगा। और रिडक्शन इन एग्रीकल्चरल लैंड, और एग्रीकल्चरल लैंड में काफ़ी रिडक्शन हो जाएगा। इस प्रकार ह्यूमन बीइंग्स के लिए काफ़ी समस्याएं क्रिएट हो जाएंगी। अब हम सॉइल कंजर्वेशन के बारे में देखते हैं। The ever increasing population result in the destruction of natural resources. तो जनसंख्या बढ़ने के कारण हमारे जो नेचुरल रिसोर्सेज हैं उनका काफ़ी डिस्ट्रक्शन हुआ, विनाश हुआ। इस कारण से therefore to prevent destruction soil conservation is necessary. हमारा प्राकृतिक संसाधनों को नष्ट होने से बचाना और, और सॉइल कंजर्वेशन काफ़ी ज़रूरी है। इसके लिए हम कुछ स्टेप कर सकते हैं। यानी हम पहाड़ी कंटूर फार्मिंग, कंटूर फार्मिंग यानी माउंटेन एरिया में जो सीढ़ी नुमा खेती होती है उसको कंटूर फार्मिंग बोलते हैं, इसको करना चाहिए। खेतों में prevent gully erosion by making field ridge, यानी बांध या मेड़ बनाकर हम नालीदार एरिया बनाकर इन बहते हुए पानी को रोक सकते हैं, इससे इरोजन कम होगा। और जो ड्राई एरियाज हैं वहाँ पर हवा की गति काफ़ी तेज़ होती है, इसलिए वहाँ पर पेड़ों को हम राउंडेड शेप में या ऑप्टिकल्स फॉर्म में लगा सकते हैं। ऐसे करने से जो ज़मीन की मिट्टी है उसको इस प्रकार जो हवा से मिट्टी उड़ने के जो भय रहता है, इरोजन हो जाता है, तो इस ऑप्टिकल फॉर्म में हम पेड़ को पेड़ों को लगाएंगे जिससे कि वो ज़मीन से मिट्टी के उड़ने की संभावना काफ़ी कम होती है। हम collecting by collecting the running water in mountain slope slopes पर बहते हुए पानी को हम रोकें और उनको भरने के लिए वहाँ पर छोटे छोटे पॉन्ड ले टाइप की एरियाज़ को क्रिएट करें, मेड़दार एरिया को क्रिएट करें। इससे पानी के बहाव में कमी आएगी, इससे हमारा सॉइल इरोजन कम होगा। साथ ही developing grazing land in the rural area, ग्रामीण क्षेत्रों में चारागाहों का या ग्रेजिंग लैंड का डेवलपमेंट करने से भी एक ही क्षेत्र में काफ़ी ग्रेजिंग जो होती है वो कम हो जाती है। इससे ज़मीन में घास फूस की मात्रा लगी रहती है, इससे सॉइल इरोजन की संभावना कम होती है। इस प्रकार हमने सॉइल इरोजन के इफ़ेक्ट और सॉइल इरोजन के संरक्षण के बारे में पढ़ा। अगले पार्ट में हम लोग पढ़ेंगे water sources, type, distribution and water conservation. इस प्रकार ये पार्ट टू पूरा होता है। आशा है आपको इसमें इससे समझने में काफ़ी सुविधा होगी।